नेताजी हाजिर हो, नेताजी हाजिर हो, नेताजी हाजिर हो।
नमस्कार, मैं हूं Anil Pandey. S W twenty four news Madhya Pradesh के नेताजी हाजिर हो कार्यक्रम में आप सभी दर्शकों का हम एक बार फिर से स्वागत करते हैं। इन दिनों पंचायत और नगर निकाय चुनाव को लेकर मध्यप्रदेश में काफ़ी राजनीतिक सरगर्मियां चल रही हैं। सभी पार्टियां अपने अपने पसंदीदा और लोकप्रिय उम्मीदवारों को टिकट देना चाह रही हैं, लेकिन कहीं ना कहीं कार्यकर्ता जो कि बरसों से इन पार्टियों में अपना योगदान दे रहे हैं, उनका भी इस बार ये देखा जा रहा है कि बड़ी संख्या में कार्यकर्ता टिकट को लेकर के दावेदारी पेश कर रहे हैं। वो टिकट स्वयं के लिए भी मांग रहे हैं, वो टिकट अपने परिवारों के लिए भी मांग रहे हैं। इसी स्थिति को लेकर और वर्तमान में जो प्रदेश में राजनीतिक हालात हैं उन पर चर्चा करने के लिए आज हमारे जो अतिथि स्टूडियो में मौजूद हैं, सबसे पहले मैं उनका परिचय करा दूं। हमारे साथ मौजूद हैं पूर्व विधायक और कांग्रेस के वरिष्ठ नेता श्री परसराम डंडीर जी। परसराम जी, आपका स्वागत है। साथ ही हमारे पास हमारे साथ में इन राजनीतिक हालातों पर विश्लेषण प्रस्तुत करने के लिए वरिष्ठ पत्रकार उमेश रेवलिया जी मौजूद हैं। उमेश जी, आपका स्वागत है। सबसे पहले मैं डंडीर जी आपसे ये पूछना चाहूँगा कि इस वर्तमान जो स्थिति चल रही है, कांग्रेस में भी आपने देखा होगा कि टिकट को लेकर काफ़ी मारामारी वाली स्थिति है, आखिर ऐसा क्यों होता है? एक कार्यकर्ता जो लंबे समय तक राजनीतिक दलों में अपनी भूमिका का समर्पित होकर निर्वहन करता है, अंत में उसके साथ ये स्थितियां क्यों आती हैं?
मैं ये कहना चाहूँगा इस विषय पर कि राजीव गांधी जी ने त्रिस्तरीय पंचायती राज जो जनता को के हाथ में जो दिया था कारोबार, उसमें चाहे वो जिला जनपद के चुनाव हो, पंचायत के चुनाव हो, चाहे मंडी के चुनाव हो या चाहे नगर पालिका के चुनाव हो, ये चुनाव पाँच साल में होना चाहिए। ऐसा न केवल मैं कह रहा हूँ, सुप्रीम कोर्ट ने ये आदेशित किया है, चुनाव आयोग ने ये आदेशित किया है, परंतु ये चुनाव हो रहे हैं अब सात साल बाद। सबसे पहले मैं ये कहना चाहूँगा कि इन चुनावों में इतने लेट होने के कारण लोगों में एक तो महत्वाकांक्षा बढ़ी है, और जब लोगों की महत्वाकांक्षा बढ़ी है तो निश्चित तौर पर उम्मीदवारों की तादाद भी बढ़ी है, और उम्मीदवार का चयन करने के लिए बहुत बारीकी से अध्ययन करना होता है। और इसमें यह होता है कि एक एक बार से दो दो चार चार लोग चुनाव के लिए आवेदन करते हैं और कई लोग पीछे छूट जाते हैं। जब पीछे छूटते हैं तो निश्चित तौर पर कुछ न कुछ नुकसान पहुंचाते हैं। तो ये तो परिस्थितियां बनी हुई हैं। और मैंने जो जनपद के चुनाव और जिला जनपद के चुनाव जो देखे हैं, वहाँ तो स्थितियाँ ये बनी हुई हैं कि आज भारतीय जनता पार्टी सत्ता में क्या आ गई है, ऐसा ऐसा शोर मचा हुआ है कि वहाँ अभी नगर पालिका में तो खैर अभी फॉर्म भरने की स्थिति चल रही है, परंतु पंचायत के चुनाव तो शुरू हो चुके हैं और पंचायत के चुनाव में हर जगह दो दो उम्मीदवार लड़ रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के। तो ये तो ये सत्ता में जब होता है व्यक्ति तो ये तो मनस्थिति लोगों की बनी जाती है।
मैं आपको रोकना चाहूँगा परसराम जी, कांग्रेस में भी ऐसी ही स्थिति देखी जा रही है और कांग्रेस में तो अगर हम इस लड़ाई को लेकर के, टिकट की लड़ाई को लेकर तुलना करें तो भाजपा की स्थिति जो है कांग्रेस से तो मजबूती नजर आ रही है, लेकिन कांग्रेस जो है जो दम भरती थी अपने अंतिम कार्यकर्ता तक पहुंचने का और उसको साधने का, आज ये हालत है कि उनका अंतिम कार्यकर्ता चर्चाओं में पार्टी के वरिष्ठ नेताओं को दोषी ठहरा रहा है कि उनके समर्पण का सही मूल्य नहीं मिला। तो आखिर क्यों कर ऐसा होता है?
ना ना, कांग्रेस में ऐसी धमाल नहीं है। कांग्रेस में बहुत शांतिपूर्वक सब हो रहा है और शांतिपूर्वक ही सब होगा। अब मैं बात करूं, अगर पंचायती राज की बात निकली है तो पंचायती राज की अगर मैं बात करूं तो स्थितियां ये बनी हुई हैं। मैं बहुत पुरानी बात कहना चाहता हूं, जब भारतीय जनता पार्टी की केंद्र में सरकार बनी तो हमारे देश के प्रधानमंत्री महोदय का ये वक्तव्य मुझे याद आता है कि मनरेगा कांग्रेस की मृत्यु का कारण बना है। बड़ा अजीब सा लगा मुझे उस दिन कि मनरेगा जैसी योजना जो ठेठ मजदूर तक पहुंचती है, उसको अगर देश का प्रधानमंत्री अगर ये कह रहे हैं कि मनरेगा जो है कांग्रेस की मृत्यु का कारण बनी है, तो निश्चित तौर पर मुझे बहुत बुरा लगा। और दूसरे साल में ही ना मालूम मोदी जी को क्या समझ पड़ा कि मनरेगा में बजट डेढ़ गुना कर दिया। तो ये जो योजनाएं हैं, मैं एक बात और कहना चाहूँगा कि जो मैं जब विधायक हुआ करता था आज से 20 साल पहले, आज भी गांव में जाकर देख लो, उस समय जो निर्माण कार्य होते थे और जो विकास होता था, आज उससे 3 गुना ज़्यादा पैसा आता है पंचायतों में, पर पंचायतों तक पैसा नहीं पहुंच पा रहा है। कहाँ बट रहा है, कहाँ जा रहा है, 80% पैसा जो है वो ना मालूम कहाँ जाता है, केवल गांव तक बीस पैसा, बीस प्रतिशत पैसा पहुंच रहा है। ये प्रत्यक्ष में इसका कई गांवों का उदाहरण दे सकता हूं आपको। जो योजनाएं पहले गांव-गांव तक पहुंचती थी, आज गांव तक नहीं पहुंच पा रही हैं। बड़ी बड़ी विषम परिस्थितियां स्थिति हो, स्थिति हो गई है कि ये क्या हो रहा है इस देश में।
हाँ, सही कहा आपने। ये योजनाओं को लेकर जो स्थानीय जो बुनियादी सुविधाएं हैं उनको लेकर के पंचायत और नगर निकाय चुनाव में ही आम जो शहरी है, आम नागरिक है, उसका वोट देखा जाता है, उसी दिशा में वो जाता है। उमेश जी, एक वरिष्ठ पत्रकार होने के नाते आप इस इस समय प्रदेश की स्थिति पे भी नज़र रखे हुए हैं और खरगोन ज़िले में भी जो राजनीतिक हलचल है, निकाय चुनाव है, पंचायत चुनाव है, इसको छोटा करके नहीं आंका जा सकता, क्योंकि कारण यही है कि यही बुनियाद है जो आगे जाकर के प्रदेश और देश की नींव रखता है।
लेकिन हम ये देख रहे हैं कि जो खरगोन जिले में जैसे कुछ दंगा हुआ था, प्रदेश के अन्य जिलों में भी तनाव देखा गया। इस बार के जो नगरीय चुनाव है, निकाय चुनाव है, पंचायत चुनाव है, इनमें इन स्थितियों का कितना असर पड़ेगा?
निश्चित रूप से दंगों का जो
और साथ में मैं एक चीज़ और जोड़ना चाहूँगा कि कांग्रेस के लिए ये कितनी बड़ी चुनौती होगी, जो कि एक बार फिर से सत्ता में आने की कवायद में लगी
देखिए, खरगोन में काफ़ी समय तक सांप्रदायिक दंगों की स्थिति नहीं रही, लेकिन इस बार सहयोगी कहें कि जो इंसिडेंट हुआ और वो प्रदेश का सबसे बड़ा दंगा था। और इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि प्रशासन का, पुलिस का बहुत बड़ा फेलियर था कि पहले से जो चल रहा था उसको लेकर कोई तैयारी नहीं थी। खैर, अब तो बदलाव हो गया है, लेकिन इस चुनाव में दंगों को लेकर कहीं ना कहीं मुद्दा रहेगा। और एक बात ये भी है कि शांति समिति के जो सदस्य हैं, जो वरिष्ठ सदस्य हैं, दादा से मैं भी ये पूछना चाहूँगा कि क्योंकि वो लोकप्रिय विधायक रहे हैं और उनकी पूरे खरगोन में अच्छी पकड़ है, लेकिन इस बार ये देखने में आया कि इतना बड़ा दंगा हुआ, इतना बड़ा सांप्रदायिक दंगा था ये, इसके बावजूद कोई भी व्यक्ति, कोई भी जनप्रतिनिधि सांप्रदायिक सद्भाव के लिए बाहर नहीं आया। ये बड़े दुर्भाग्य की बात है कि कोई जनप्रतिनिधि ना तो भाजपा की ओर से, ना कांग्रेस की ओर से और ना ही सामाजिक संगठनों की ओर से कोई ऐसा कोई अपील करते दिखाई दिया कि भाईचारा बनाए रखें या समुदायों को एकत्रित करके जल्दी से जल्दी।
कि जबकि इसी जिले में, इसी नगर के कई लोग हैं जिनको बड़े-बड़े प्रमाण पत्र दिए गए हैं सांप्रदायिक सौहार्द बनाने के लिए, लेकिन वो नामालूम कहाँ गायब थे। ये आपने सही कहा उमेश।
हाँ, तो ये ये चीज़ें कहीं ना कहीं देखिए, जब भी कहीं पर दंगा या सांप्रदायिक हिंसा होती है तो पूरे शहर का नुकसान होता है। और इस बार जो कि ये ने, नेशनल नहीं इंटरनेशनल लेवल पर खरगोन का नाम गया और जिस तरह से 25 दिनों तक कर्फ्यू लगातार जारी रहा, जबकि कैजुअल्टी एक ही हुई थी, ऐसा कोई बहुत बड़ा इंसिडेंट भी नहीं था कि प्रशासन को 25 दिन तक यहाँ कर्फ्यू लगाना पड़े, लेकिन 25 दिन तक खरगोन की जनता पर कर्फ्यू थोपा गया, एक तरह से थोपा ही गया और उसका खामियाजा एक आम आदमी को भुगतना पड़ा, क्योंकि इससे दो साल पहले कोरोना में पहले ही आम आदमी की कमर टूट चुकी है, आर्थिक रूप से वैसे ही कमज़ोर हो गया और इसमें दंगे के दौरान जिस तरह के हालात बने, तो अब ये सवाल तो होगा, चाहे वो कांग्रेस हो चाहे बीजेपी हो, कि वो लोग क्यों नहीं बाहर आए ताकि शहर को तीन चार दिन में ही इस तरह का माहौल फिर से निर्मित हो जाएगी भाईचारे का। और अभी भी इस तरह की कोई पहल होती दिखाई नहीं दे रही है।
तो मैं यही दादा से पूछना चाहता हूँ कि ऐसा क्या रहा कि इस बार कोई बाहर नहीं आ पाया?
रेवलिया जी, मैं एक बात कहना चाहूँगा आपसे कि उन्नीस सौ तिरानवे से लगाकर 2002 तक मैं विधायक रहा। आपको अच्छे से मालूम होगा कि खरगोन में नवासी, नब्बे और इक्यानवे में जो दंगे हुए थे, तीन दंगे हुए थे, और वो दंगे ऐसे हुए थे कि जो मध्यप्रदेश को पहले नंबर पर गिनती में लाते थे दंगों के मामले में। और उसके बाद मैं विधायक बना। आपने देखा होगा उन दस सालों में न एक पत्ता हिल पाया हिंदू मुस्लिम के नाम पर और न कुछ हो पाया। <clears throat> आज जो <clears throat> सत्ता में बैठे हैं लोग, <clears throat> सबसे पहले जवाबदारी उनकी थी, जवाबदारी मेरी भी थी, परंतु क्या हो रहा था कि ये जो 20 साल से लगाकर 30 साल का जो युवा भड़का था इस पूरे माहौल में, वो युवा कोई भी आदमी कुछ बोलने जाता था तो उसको जबान पर लेकर उसके खिलाफ व्हाट्सएप पर और ये सोशल मीडिया पर बुरी तरह से टिप्पणियां कर रहा था। मैंने अपनी आंखों से देखा। और जब इस प्रकार से लोग इस, इस, इस स्तर तक आ जाएं तो निश्चित तौर पर समझदार आदमी चुप रहने में ही अपनी अ, समझदारी समझता है। और यही सबसे बड़े कारण रहे कि मनोज भाई ने बहुत कुछ साफ-साफ शब्दों में कहा, परंतु मनोज भाई की स्थिति ये कर दी कि वो जो है, अ, उनको इतना लताड़ा गया, इतना बोला गया उनके खिलाफ कि जिसका कोई सानी नहीं। तो ये, ये स्थितियां निर्मित हुई थी। अ, मूलतः तो इसमें प्रशासन की जवाबदारी थी। जो रामजन्म, रामनवमी का जो जुलूस चा-, दो बजे निकलने का था, वो पाँच बजे तक कैसे रुका रहा?
जी हम्म।
मेरे से कुछ लोगों ने सवाल किया तो मैंने एक बात कही, और वो शायद आपके जबान से भी कहीं ना कहीं निकल रही है कि इस दंगे का लाभ किसको मिला, राजनीतिक लाभ किसको मिला।
जी।
हाँ, सही कहा आपने कि ये ये दंगे जो है कहीं ना कहीं ये प्रदेश की स्थिति एक सबसे ज़्यादा आम शहरी की स्थिति को ख़राब करते हैं और इसके लिए प्रशासन और वो लोग जो जनप्रतिनिधि के रूप में भूमिका निभाते हैं उनकी गहरी जिम्मेदारी होती है इन चीज़ों को रोकने के लिए। उसमें सभी वो सारे तंत्र आ जाते हैं जो आम व्यक्ति के मानस पर प्रभाव डालते हैं। हम इसको ज़्यादा विषयांतर न करते हुए मैं उमेश जी आपसे फिर यही सवाल करना चाहूँगा कि आज जो टिकटों का वितरण हो रहा है, कहा जाता है कि भोपाल से लिस्ट आएगी, जबकि हम खुद जानते हैं कि भोपाल में बैठा हुआ व्यक्ति एक पार्षद के उम्मीदवार को या उसकी राजनीतिक भूमिका को पार्टी में क्या है नहीं पहचानता। लेकिन आप देखिए कितने सिरे से हम ये कहेंगे कि उसको बहला दिया जाता है कार्यकर्ता को, राजनीतिक दल और उसके नेता कि लिस्ट भोपाल से आएगी, जबकि हम इस चीज़ को पूरी तरह जानते हैं कि यहीं से सारे चीज़ें निश्चित होती हैं। ऐसा देखा भी गया है, राय अंतिम राय जो है जिले के नेताओं की ही होती है। तो इस स्थिति में आप ये नहीं समझते कि एक आम कार्यकर्ता उसको कितनी तरह से उसके समर्पण के आखिर क्या मूल्य होते हैं, उसको मूर्ख बनाया जाता है, उसको बहलाया जाता है,
पांडे जी।
एक मिनट, मैं, मैं
तो कब तक आखिर ये चले?
जी जी।
इस, मैं थोड़ा सा इसमें आपको दखल दे रहा हूँ।
जी जी।
मुझे सनावद का प्रभारी बनाया गया।
मेरी सहभागी जो हैं वो शिखा सिंगल महू से हैं। हम लोग जब वो क्षेत्र में गए, सनाव क्षेत्र में, हमने कुछ पहले तो मीटिंग ली, मीटिंग के बाद आवेदन लिए, आवेदन के बाद फिर हमने 18 वार्ड में से 9-9 वार्ड का चयन किया कि 9 वार्ड आप घूमो, 9 वार्ड मैं घूमूंगा। हमने वार्ड में घूम घूम कर लोगों से जानकारी ली और जानकारी लेने के बाद जब हमने सूची बनाई तो वो 18 लोगों की हमारी सूची जो है भोपाल गई। हम बिल्कुल ज़मीनी स्तर पर इसका सर्वे करते हैं और ज़मीनी स्तर पर लोगों से पूछताछ करने के बाद ही
मैं आपकी बात बात से सहमत हूँ कि सर्वे करती है राजनीतिक पार्टियाँ, सारा कुछ होती है होता है। अब आज ही हम देख रहे हैं कि वो भाजपा हो, कांग्रेस हो या कोई सा भी दल हो, स्थानीय लोगों को नज़रअंदाज करके पार्टी अपने उन नेताओं को उन वार्डों में उनकी पत्नियों को या उनको खड़ा कर रही है जिनको कोई नहीं पहचानता। तो यानी आप सिंबल के बल पे जीत रहे हो, कार्यकर्ता के समर्पण का कोई मोल नहीं। वो पत्नियां, वो स्त्रियां नेताओं की इस चुनाव में खड़ी हो रही हैं जिनको कोई नहीं पहचानता, वो कभी अपनी पार्टी के मंच पे गिनती के दो बार भी नहीं आई। तो आखिर उस क्षेत्र की जो महिलाएं हैं जो उस वर्ग को बिलोंग कर रही हैं, जो कि आरक्षित है या अनारक्षित है, उनको नज़रअंदाज करके उन नेताओं की पत्नियों को और उन नेताओं को टिकट दिया जा रहा है। ये कहाँ तक उमेश जी, मतलब एक राजनीतिक पार्टी और एक उनका जो अपने कार्यकर्ताओं से वचन होता है, उस वचन पे क्या है खरे उतरते नजर आ रहे हैं?
निश्चित रूप से, चाहे कांग्रेस हो, चाहे बीजेपी हो या फिर और कोई दल हो, लेकिन यही होता आया है और कई सालों से हो रहा है। ऐसा नहीं कि अभी कोई नया है। हर नेता, जो भी बड़ा नेता होता है, मंत्री होता है, वो दावा करता है अपनी पार्टी की ओर से कि हम बिल्कुल परिवारवाद नहीं चलाएंगे, वंशवाद नहीं चलाएंगे, लेकिन कहीं ना कहीं बीजेपी हो या कांग्रेस हो, और ये हो भी रहा है। जिन महिलाओं को आपने निश्चित रूप से सही कहा कि जिन्हें गृहिणी है, जिन्हें कोई पहचानता नहीं है, पार्टी में जिसने कभी पार्टी का झंडा तक नहीं उठाया, उन्हें टिकट मिल जाता है। और जो बेचारा दरी उठाने से झाड़ू लगाने तक कार्यालय में घूम घूम कर इतना परिश्रम करता है,
जीत भी जाती हैं और वापस अपनी गृहिणी की भूमिका में लग जाती है और उनके पति जो हैं पार्षद पति, पार्षद सरपंच पति, ये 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 भूमिका निभा रहे हैं पति देव आज की तारीख में।
हाँ, अब ये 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 तो यही यही होता रहा कि देखो पूरा एसपी एसपी ही
उन और कहने को महिला को हमने 50 परसेंट दे दिया, महिला को हमने 60 परसेंट दे दिया, वो महिला तो बेचारी फिर जाके घर में रोटी बना रही है। उससे अगर हम कभी नगर पालिका या पंचायत की प्रक्रिया को भी जान लें कि भाई ठहराव प्रस्ताव कैसे होता, तो उसको आखिरी पूरे पाँच साल तक इसका ज्ञान नहीं रहता।
इवन यहाँ तक कि ठहराव प्रस्ताव तो बहुत दूर की बात है, फॉर्म फॉर्म तक फिलअप नहीं कर फॉर्म तक फिलअप नहीं करते आता है।
आखिर मतलब ये देखिए आप कितनी एक प्रजातंत्र में, एक प्रजातंत्र में कितना बड़ा झूठ है। जी जी।
अब मैं इतनी समय मुझे हो गया पत्रकारिता करते हुए, मैं जब फील्ड में जाता था और अब भी जाता हूँ, तो ये होता है कि सरपंच से जब हमें मिलना होता है या कोई बाइट लेना होती है किसी सब्जेक्ट पर, किसी विकास कार्य पर या कोई समस्या पर, तो ना तो पंच मिलता है ना ही सरपंच, क्योंकि दोनों ही महिला उम्मीदवार होते हैं और वो उनसे जब बात करते हैं तो उनके पति ही आगे आते हैं। किसी भी मसले को लेकर, यहाँ तक कि मैंने कई पंचायतों में ये भी देखा है कि उनके स्थान पर उनके पति बैठे रहते हैं।
जवाब
सरपंच पति बैठा है, सरपंच पति को ही लोग जानते हैं। आप उनके नाम पूछो सरपंच साहब कहाँ हैं तो बोले वो फलाने हैं।
आपको बीच में रोकना चाहूँगा, अभी जो ग्राम पंचायत ऊन थी, एक बार मेरा भी वहाँ जाने का हुआ मौका आया, तो मैंने वहाँ देखा तो सरपंच जो महिला थी उसकी नेम प्लेट लगी थी चेयर के पीछे और जस्ट उसके साइड में उनके पतिदेव बैठे हुए थे, शायद मुझे सरनेम याद है, जमरे या वो था, और उनके पीछे भी नेम प्लेट लगी थी और उस पर लिखा हुआ था गर्व के साथ सरपंच पति। आप सोचिए एक प्रजातंत्र में कितना बड़ा मजाक है, एक महिला को आगे कर, करने की बात करने के बाद उसको फिर पीछे खींच लेना कितना बड़ा मजाक है, मजाक है। और प्रशासन और हमारे जो इस देश के नीति नियंता हैं जो बैठ करके कानून बनाते हैं, क्या वो ये बना सकते हैं कि असल हक जो महिला को मिलना चाहिए उसी को मिले, ना कि उसका पति लेके भाग जाए?
जिला प्रशासन को एक्चुअल में इसमें शासन प्रशासन को भी ये पहल करना चाहिए कि कई बार ये भी होता है कि जैसे बैठक होती है, प्रशासनिक बैठक होती है, लेकिन उसमें जो प्रत्याशी है वो तो नहीं वहाँ पर नज़र आते। जैसे पार्षद नगर पालिका का कोई बैठक हुई, वहाँ कोई महत्वपूर्ण मुद्दा या कोई योजना को पारित करना होता है तो वहाँ कई बार दादा ने देखा भी होगा कि वहाँ पार्षद पति पहुँच गए, पार्षद पति बोल रहे हैं। तो ये नहीं होना चाहिए, जो जिससे हमने चुना है, जनता ने चुना है, तो वही बोले और वही जनता का पक्ष रखे। तो ये एक चीज़ और मैंने देखी है कि अभी इस चुनाव में नई बात आई है, आ, जैसे कि अपने सिलदार पटेल जी, जो लाल बत्ती जिनको मिली थी और जिला पंचायत अध्यक्ष रहे वो, इतना बड़ा पद उनके पास था, आज वो सरपंच के लिए उन्होंने दावेदारी की है।
सरपंच का चुनाव लड़ रहे हैं।
तो ये बड़ा मतलब महत्वाकांक्षा की एक वो है कि आदमी की इच्छा कहीं मरती नहीं है। अब दादा अगर विधायक का चुनाव लड़े और अगर पार्षद का टिकट मांगे तो कैसा लगेगा?
सही कहा आपने उमेश जी। राजनीतिक जो एक ऐसा, हम उसको ये भी कह सकते हैं क्योंकि जब व्यक्ति राजनीतिक एक वादा करने के बाद, एक अपना वचन बोलने के बाद वो निभाता नहीं है, तो हम उसके राजनीतिक नशा कहेंगे, जो एक न एक मतलब वो बोला जाए कि उसकी उम्र के आखिरी दिन तक वो जारी रहता है कि मैं अब मंत्री बना हूँ, रिटायर हो गया हूँ, राज्यपाल बन जाऊँ, मतलब कुछ ना कुछ ना कुछ वो पद की लालसा उसमें बनी रहती है। आ, मैं ब्रेक पे जाने के पहले एक अंतिम और संक्षिप्त में पूछना चाहूँगा आपने पूर्व विधायक परसराम डंडीर जी से। परसराम जी, आपका बहुत लंबा राजनीतिक अनुभव है, साथ ही आपने कांग्रेस में भी एक लंबी पारी खेलते आए हैं, आप स्वयं दो बार विधायक भी रहे हैं और प्रदेश संगठन के उच्च पदों पर भी आप आसीन रहे हैं, वर्तमान में भी हैं।
कांग्रेस एक समय कांग्रेस ही कांग्रेस थी प्रदेश और देश में, तब भी गुटबाजी थी। धीरे धीरे कांग्रेस का राजनीतिक जो पतन होने लगा तब भी गुटबाजी थी। आज कांग्रेस हाशिए पर बैठी हुई है, तब भी गुटबाजी है। आखिर ये सुधार कब होगा?
देखिए साहब, मैं एक बात बहुत साफ तौर पर बोलना चाहूँगा कि जमीनी स्तर पर कांग्रेस आज भी मजबूत है। ये नेताओं की सुनना सुनना मेरी, नहीं मैं, मैं वहीं आ रहा हूँ, जो आप कह रहे हैं वहीं आ,
देखिए, मैं आपको फिर फिर रोकना चाहूँगा, मैं आपको मैं आपको फिर रोकना चाहूँगा। मैंने कांग्रेस की स्थिति देखी कि कांग्रेस ने अपनी बुनियाद को पूरी तरह ध्वस्त कर दिया। अगर हम ये कहें तो अतिशयोक्ति नहीं होगी।
मैं वहीं आ रहा हूँ।
आपको याद होगा कि आज भी आप देख, देखते होंगे कि इवन सोनिया गांधी जी भी आती हैं तो चार या पांच या तीन जो भी हैं सेवा दल के कार्यकर्ता उनको सलामी देते हैं, लेकिन उस क्षेत्र में सेवा दल का कोई संगठन ही नहीं है। आरएसएस को गाली देना तो चलिए राजनीतिक रूप से उनको अच्छा लगता होगा, लेकिन आप सोचिए क्या आपने अपनी बुनियादी जो संगठन थे उनको जीवित रखा? नहीं।
कांग्रेस में हमेशा ये रहा है कि संगठन के नहीं चल पाती है, और जिस पार्टी में संगठन की नहीं चल पाती है तो ज़मीनी बातें ऊपर तक नहीं पहुंच पाती। मैंने जो बात शुरू की थी कि ज़मीनी स्तर पर कांग्रेस आज भी बहुत मजबूत है। <clears throat> नेताओं की जो झंझट है आपस की, वो झंझट कांग्रेस को खाए जा रही है। और ये आज तक कांग्रेस में थी, अब ये भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गई है। अब ये भारतीय जनता पार्टी में पूर्णता आ गई है। आप जिला जनपद में देख लो, हर जगह दो दो उम्मीदवार लड़ रहे हैं, पूर्व विधायक के अलग लड़ रहे हैं, वर्तमान संगठन के अलग लड़ रहे हैं। तो पहले जो कहा जाता था कि भारतीय जनता पार्टी संगठन के स्तर पर बहुत मजबूत है, तो संगठन को कोई पूछ नहीं रहा। नगर पालिका में भी ये स्थिति बनेगी। और दोस्त साथियों, मैं एक बात कहना चाहूँगा कि जो शासन प्रशासन जो काम कर रहा है, खरगोन शहर को पूरा खोद कर रख दिया।
तो हम इन मुद्दों पर भी हम इन मुद्दों पर जाएंगे।
एक मिनट, एक
अभी एक वक्त है ब्रेक का, ब्रेक के बाद हम फिर हाजिर होते हैं। आप कहीं जाइएगा नहीं, देखते रहिए S W twenty four news Madhya Pradesh.
नेताजी हाजिर हो, नेताजी हाजिर हो, नेताजी हाजिर हो।
ब्रेक के बाद नेताजी हाजिर हो कार्यक्रम में आप सभी दर्शकों का एक बार फिर से हम स्वागत करते हैं। इस समय हम वरिष्ठ कांग्रेस नेता और पूर्व विधायक परसराम डंडीर जी और हमारे वरिष्ठ पत्रकार उमेश रेवलिया जी से राजनीतिक हालात जो निकाय और पंचायत चुनाव को लेकर उन पर चर्चा कर रहे थे। अब हम चर्चा करेंगे कि आखिर इन चुनाव में मुद्दे क्या होंगे, वो कौन से मुद्दे होंगे जो सबसे ज़्यादा आम जनता को प्रभावित करेंगे, वो कौन सी कमियां हैं जिससे आम जनता निकाय और पंचायतों में जूझ रही है, और आखिर सत्ता की कुर्सी पर बैठी भाजपा कितना संतुष्ट कर पाई है और कांग्रेस उन मुद्दों को कितना उठा पाई है।
डंडीर जी, मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि कांग्रेस जो विपक्ष की भूमिका में थी, मैंने इसके पहले ब्रेक के पहले आपसे सवाल किया था गुटबाजी को लेकर, तो कांग्रेस उन मुद्दों को उठाती है, कांग्रेस मुद्दों को ढूंढ कर तो लाती है, लेकिन कहीं ना कहीं वो भाजपा के जो प्रचार तंत्र है उसमें फंस जाती है और उन मुद्दों को जो आम जनता से जुड़े मुद्दे हैं उन पर बात उठाने के बजाय वो भी उन्हीं दंगों और हिंदू मुस्लिम की पॉलिटिक्स में चली आती है। तो आखिर ऐसा क्यों, और उसका बार बार खामियाजा कांग्रेस को भुगतना रहा, भुगतना पड़ रहा है। इस बार निकाय और पंचायत चुनाव में कांग्रेस की क्या रणनीति होगी?
आपने देखा होगा, मैं समझता हूँ खरगोन में जो जल आवर्धन योजना चल रही है, मैं उसकी बात करूँ, मैं समझता हूँ कि पूरे प्रदेश में गुजरात के लोग जब से मोदी जी प्रधानमंत्री बने हावी हैं ठेकेदारी के मामले में, चाहे सड़क निर्माण हो चाहे शहरी काम हो। खरगोन में भी यही हुआ है। जो नल जल योजना चालू की गई है, पूरे शहर को खोद के रख दिया है। अभी कुछ जगह टेस्ट हुए हैं, आपने सबने देखा होगा कि तालाब भर गए। ये योजना निश्चित तौर पर मैं गारंटी से लिख कर दे सकता हूँ कि जो हमारी पहले चल रही थी वही सबसे सही थी। ये योजना बिल्कुल नकारा है और ये कभी सक्सेस होने वाली योजना नहीं है। मैं अगर बात करूं कि नगर पालिका द्वारा जो काम किए गए, कुंदा सफाई अभियान की बात करूं, <clears throat> खरगोन शहर से तीन नाले निकलकर, गंदे पानी के नाले निकलकर कुंदा नदी में पहुंचते हैं। इसको निका, पानी को निकास के लिए जो पाइपलाइन डाली गई वो करीब करीब मैं समझता हूँ तीन साढ़े तीन फीट की पाइपलाइन थी। और मैं उसी दिन कह रहा था कि ये पाइपलाइन से ये पानी बाहर नहीं जा पाएगा, क्योंकि ये जब कचरा जाएगा नालियों से, नालों से बहकर, तो ये कचरा इसमें सन जाएगा और दो दिन भी नहीं चल पाई और वो सारा कचरा संद गया और सड़कों पर पानी फूट कर निकल गया। तो ये जो योजनाएं बनती हैं ये केवल मैं समझता हूँ कि अपना उल्लू सीधा करने के लिए बनती हैं, न कि जनता की सुविधा के लिए बनती हैं। ये शहर पूरा खुदा हुआ पड़ा है।
मेरा आपसे वही सवाल है कि हम मीडिया के प्लेटफॉर्म पे कांग्रेस इन चीज़ों को उठाती है, लेकिन मैं, हम स्वयं देख रहे हैं कि प्रदेश में हम खरगोन खरगोन शहर की या खरगोन ज़िले की बात करें तो खरगोन ज़िले में भी कांग्रेस मुझे जो बुनियादी मुद्दे हैं जिनसे आम जनता यहाँ जूझ रही है, जैसे आपने जल आवर्धन कहा, इसके अलावा आप यहाँ पे सड़कों की समस्या यातायात को लेकर देख लें, आप गली कूचों में जो सीवरेज है उनकी व्यवस्थाओं को देख लें, आम जनता इससे पाँच साल तक जूझती रही, लेकिन कांग्रेस कहीं भी इन मुद्दों को लेकर सड़क पर उतरती नज़र नहीं आई।
अब आप
कांग्रेस उन मुद्दों को लेकर यहाँ पर उतर रही थी, पेट्रोल की समस्या, उसमें भी उनका बहुत सीमित रहा आंदोलन, लेकिन बुनियादी चीज़ों से जुड़े हुए जो मुद्दे थे मैंने उनको नहीं देखा कांग्रेस उठा पाई। अगर कुछ ऐसा हुआ तो आप बताइए।
नहीं, जैसे आपने अभी क्वेश्चन किया, हमने उसका उत्तर दिया, तो ये मुद्दे तो आ, आ, जब जब भी मौका आता है उठते रहते हैं।
नहीं, पर मेरा ये कहना है कि सड़कों पर क्यों नहीं उतरती? आम आदमी देखना चाहता है कि हमारे लिए सड़कों पर संघर्ष कौन कर रहा है, कौन आंदोलन कर रहा है, कौन धरना दे रहा है, कौन हमारी समस्याओं को सरकार तक पहुंचा रहा है या उसके लिए एक, एक हमारा मजबूत सहयोगी बन के।
आपको याद होगा पीपरी उद्वहन सिंचाई योजना की जो फेल्योर है, जो फेल्योर है और जिसके कारण भारतीय जनता पार्टी यहाँ विधायक का चुनाव आ रही है। हमने उस मुद्दे को तीन तीन बार, चार चार बार उठाया, प्रशासन को दिया, पर जो सत्ता में लोग होते हैं वो मामलों को दबा देते हैं और दबा देने के बाद उसका खामियाजा किसको भुगतना पड़ता है? जनता को भुगतना पड़ता है और वो जनता भुगत रही है। जो योजना इतने लंबे चौड़े क्षेत्र की सिंचाई करने वाली योजना थी, वो केवल एक तालाब तक पानी पहुंच कर रह गया है। अब वो लोग अलग हैं कि अपनी मोटरें लगाकर पाइपलाइन डालकर जो पानी ले जा रहे हैं, परंतु उनके खेतों तक पानी नहीं पहुंचा। ये ये मुद्दे ऐसे हैं कि जो जो जनहित के मुद्दे थे और जनहित के मुद्दों में भ्रष्टाचार ने में लिप्त होकर लोगों ने जो योजनाओं को फेल किया है, निश्चित तौर पर उसका खामियाजा समय पर लोगों को भुगतना, पार्टी को भुगतना पड़ेगा। आज मैं अगर बात करूं कि गांव-गांव भी ये योजना सरकार की, केंद्र सरकार की योजना चल रही है। आपने देखा होगा कि जिन गांव में एक बूंद पानी नहीं है, लोग खेतों में से, लोगों के खेतों में से कुओं पर से पानी भर भर के ला रहे हैं, वहाँ भी वो योजना चालू है और वो योजना के पाइप डल रहे हैं, वो योजना के नल कनेक्शन के पाइप डल रहे हैं और पता चल रहा है कि वहाँ पानी तो है ही नहीं। अब ये पानी कहाँ से लाएंगे? मूल मुद्दा ये है कि सारा लोगों को काम दिया है भ्रष्टाचार के लिए, केवल उनको पैसा कमाना है, उनके लोगों को पैसा कमाना है ताकि वो चुनाव में चंदा दे सकें, ऐसे लोगों को काम दिया है। निश्चित तौर पर ये सब योजनाएं जो हैं, गांव में भी जो पाइपलाइन डली हैं, मैंने देखा है, उसको बहुत बारीकी से अध्ययन किया है और बहुत जल्दी वो ख़त्म हो जाएंगी योजनाएं और कोई काम नहीं आएगी।
आ, सही कहा आपने। और उमेश जी, मैं मैं आपसे भी जानना चाहूँगा एक पत्रकार की नज़र से कि आखिर खरगोन नगर निकाय को ले और आप पूरे ज़िले में भ्रमण करते हो, आसपास के क्षेत्र में भी आपका अच्छा वर्चस्व है, आपने देखा होगा समस्याओं को, आप क्या समझते हैं इस समय खरगोन नगर निकाय को लेकर के क्या कौन से मुद्दे होंगे जो जनता को प्रभावित करेंगे? जैसे आपने पेयजल का कहा और दूसरे भी कई मुद्दे हैं जिनको लेकर के आप खुद भी फ्रंट पे आ चुके हैं, तो आखिर ऐसी कौन सी चीज़ें होंगी, कौन से मुद्दे होंगे जो सबसे ज़्यादा जनता को प्रभावित करेंगे कि वो अपना वोट उस ओर दें?
देखिए, शहर में एक तो पानी की समस्या तो है ही। माननीय मुख्यमंत्री जी जब आज से पाँच साल, लगभग चार साल पहले जब चुनाव के दौरान यहाँ आए थे तो राधा वल्लभ में सभा के दौरान मैं भी मौजूद था। उन्होंने वादा किया था कि एक साल में नर्मदा का पानी खरगोन आ जाएगा, लेकिन आज चार साल पूरे हो गए हैं, लेकिन अब तक नलों में पानी नहीं पहुंचा है।
शहर को मिल जाएगा।
और अभी हालत यह है कि शहर को चार से पाँच दिनों में पानी मिल रहा है। इतना बड़ा शहर है, हम इतने सालों बाद भी आज पानी सड़क को लेकर तरस रहे हैं, एक तरह से ये कहा जाए, जबकि ये बहुत पुराना मुद्दा हो गया है। अब तो राजनीति दूसरी ओर जा रही है, अन्य शहरों में सड़क और पानी तो मुद्दा रहता ही नहीं है, लेकिन दुर्भाग्य से खरगोन में आज भी मुद्दा है। और कहीं ना कहीं सत्ता पक्ष तो खैर दोषी है ही, लेकिन विपक्ष को जिस तरह से मजबूत स्थिति में आना चाहिए वैसा दिख नहीं रहा है। यहाँ खरगोन ही नहीं, पूरे प्रदेश में ये हालत है। और खरगोन में मैंने कई बार यह एक पत्रकार के नाते अनुभव किया है कि जब भी कोई विरोध का समय आता है तो वहाँ गुटबाजी, मतलब दादा से कहना पड़ेगा कि कांग्रेस में गुटबाजी दिखाई देती है। और जो नेतृत्व है यहाँ जिला अध्यक्ष जिनको बना रखा है, वो कहीं ना कहीं उसमें परिवर्तन क्यों नहीं हो रहा है, इतना समय हो गया है, क्यों नहीं बदला जा रहा है? क्योंकि वहाँ जब सैनिक अगर, सेना नायक अगर अच्छा होता है तो ही सैनिक में उत्साह होता है, लेकिन वो उत्साह इस तरह का कहीं नज़र नहीं आता है। तो ये सबसे बड़ी हमारे दुर्भाग्य की बात है कि विपक्ष मजबूत नहीं है।
हाँ, आपने सही कहा, नेता वही होना चाहिए जो आम जनता के लिए सुलभ हो, जो दुर्लभ हो वो शायद सजा के रखने वाली चीज़ होती है, ना कि समाज के बीच ले जाने वाली।
और इस बार जब
और ये इस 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 कमी से कांग्रेस जूझती रही है और भाजपा ने भी इसके परिणाम भुगते हैं। और दोनों राजनीतिक दलों को ये सोचना चाहिए कि वो ऐसे नेताओं को आम जनता के बीच उतारें जो उनके लिए सुलभ हो, उनकी समस्याओं को सुन सके। और मैंने उमेश जी आपसे अभी चर्चा करी थी, एक हमारे यहाँ पर मेडिकल कॉलेज को लेकर भी एक बहुत बड़ा मुद्दा बनाया गया था, आप भी उस कैंपेनिंग में शामिल थे। कहीं ना कहीं वो मुद्दा फिर राजनीति की भेंट चढ़ गया। धीरे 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 उससे लोग हटते गए, लोगों का मन हटते गया। जो व्हाट्सएप ग्रुप्स बने थे और जो भी समितियां बनी थी वो समितियां स्वतः अपने आप ठंडे बस्ते में चली गई। आम जनता के मन में आज भी ये दर्द है, ये दुख है कि हम जिस चीज़ के लिए लायक हैं, आदिवासी क्षेत्र है, आज से लगे आसपास चार और आदिवासी ज़िले क्षेत्र हैं, हमारे यहाँ पे ना तो स्वास्थ्य को लेकर ना खेल को लेकर ऐसी कोई भी नीति या ऐसी कोई भी मांग जनप्रतिनिधियों के द्वारा ऊपर तक ले जाई गई जिससे यहाँ के खिलाड़ियों का, यहाँ के लोगों की स्वास्थ्य समस्याओं का, पेयजल समस्याओं का समाधान हो सके। तो आखिर ये जनता कब तक इंतज़ार करेगी?
पांडे जी, ये तो सही बात है।
और और जो ये जो चुनाव हो रहे हैं इसमें आपको क्या लगता है कितना ये प्रतीत होगा, इन देखा जाएगा उस वोटिंग परसेंटेज में?
देखिए, एक तो ये है कि मेडिकल कॉलेज को लेकर वास्तव में ये बात सही है कि जनप्रतिनिधियों को जिस तरह से आगे आना चाहिए था, माननीय सांसद जी ने हमसे प्रॉमिस भी किया था कि मैं मुख्यमंत्री जी के पास स्वयं चलूँगा आपके साथ, लेकिन अब तक उन्होंने कोई रुचि नहीं दिखाई है। हालांकि ये ज़रूर है कि कांग्रेस के सभी विधायकों ने पत्र भी लिखा, लिखित में दिया भी और आंदोलन में भी साथ में रहे, बीजेपी के नेता भी साथ में हैं हमारे, लेकिन
नहीं, लेकिन वो जो कांग्रेस के विधायक भी रहे उन्होंने इस चीज को लेकर दूरी बनाए रखी। आज भाजपा का मंत्री है, सत्ता उनके पास है, तो क्या ये विधायक उस मंत्री के ऊपर प्रेशर नहीं डाल सकते, उससे मिल तो नहीं सकते? एक पत्र लिख के सिर्फ इन्होंने इन्होंने तीसरी कर ली ताकि क्षेत्र की जनता ये समझे कि हम भी इसके साथ हैं। वो बता दें कितनी बार सड़कों पे उतरे, वो बता दें कितनी बार धरने दिए हैं, वो बता दें क्या उसके बाद कोई दूसरा पत्र उन्होंने जारी किया? मैं समझता हूं कि जवाब होगा सिफर।
निश्चित रूप से जिस तरह से यहाँ पर जिला मुख्यालय पर अन्य आसपास के ज़िलों से भी और खरगोन ज़िले से भी स्वास्थ्य को लेकर जब यहाँ लोग पहुँचते हैं तो उनको सुविधाएं नहीं मिलती हैं। रही बात गेम्स की, तो गेम्स में मैं कल ही एक रायबीड़पुरा गांव है, वहाँ की दो बेटियों का ब्रिज के लिए, ब्रिज जो खेल होता है उसकी चैंपियन विश्व स्तरीय चैंपियनशिप में उनका चयन हुआ है।
विश्व स्तरीय स्पर्धा में भाग
लेकिन ये तो बड़े गौरव की बात है कि दो बेटियों का चयन विश्व स्तरीय चैंपियनशिप में शामिल हो रही है, वो भारत का प्रतिनिधित्व करेंगी। लेकिन मैंने वहाँ जाके देखा, जी हाँ हाँ
ये शायद पांचवा या छठा अवसर है जब वहाँ की बच्चियां विदेश जा रही हैं ब्रिज खेल को प्रमोट करने के लिए, ब्रिज के स्पर्धा में सम्मिलित होने के लिए।
जी। जी तो उसमें
लेकिन अभी तक सिर्फ उस गांव का नाम आता है। जब उन बच्चियों का सिलेक्शन होता है तो मीडिया में खबर छप जाती है। कोई नेता जिसको भी समय रहता है जाके उनके सिर पे हाथ फेराता है, लेकिन उनके
हाँ तो मैं वही
मैं
हाथ आज भी खाली है।
नहीं, मैं पर उसमें ये बताना चाहता हूँ दादा, एक मिनट, उसमें ये कहना चाहता हूँ कि जब मैं वहाँ गया
मैं मैं उसमें एक, एक
जी।
तो दादा वहाँ पर एक जिला प्रशासन की ओर से, ग्राम पंचायत की ओर से एक भवन दिया गया, वो इतना जर्जर है, मतलब हमने जब उसका ताला खुलवाया तो वहाँ मतलब आप बैठ नहीं सकते, रुक नहीं सकते वहाँ पर।
मालूम है, देखा है मैंने।
अब वो बच्चियाँ कहाँ खेलेगी, कैसे खेलेगी? आप या तो नहीं देते तो वो ज़्यादा ठीक रहता, आपने उसको ऐसा दे दिया ना तो शासन ने कभी एक रुपया उन्हें मदद की, और वो किसान की बेटियां हैं दोनों जिनका चयन हुआ है, अब वो इटली जाएंगी तो वो पूरा खर्च किसान परिवार ही उठाएगा। तो शासन क्यों नहीं ऐसे बच्चों को प्रोत्साहित करता है जो प्रतिभावान खिलाड़ी हैं, जो विश्व स्तर पर अपना नाम ऊपर कर रहे हैं?
दरअसल में वो जो खेल है ओटले से शुरू हुआ था उस गांव में, और ओटले पर ही आज चलता है वो खेल।
जी।
मैं एक बात कहना चाहूँगा कि उन खिलाड़ियों को विश्व स्तर के लोग आकर ट्रेनिंग कर गए हैं, परंतु हमारे जिला प्रशासन ने कभी इस बात की रुचि नहीं ली कि ये जो खेल है इसके खिलाड़ी हमारा विश्व स्तर पर नाम कमाने जाते हैं तो इनको देखा जाए।
जी जी।
ये जिला जिला स्तर पर हमने कभी कुछ भी उनको सुविधा नहीं दी है, ये मैं स्वीकार करता हूँ। और अगर ये सुविधा मिले तो निश्चित तौर पर बहुत आगे निकलेगा वो क्षेत्र। परंतु वो रहा ब्रिज का काम, परंतु खरगोन जिले में तो ये स्थिति है कि खेलों के नाम से बस थोड़े बहुत टीमें इकट्ठी हो जाती हैं, चार दिन खेल चल जाता है और हम उसकी वाहवाही लेकर
आप सही बोल रहे हैं। और सिर्फ हम बात हम ब्रिज की नहीं करें, जैसे कि आपने कहा कि
हमने कभी हमने कभी।
खेल।
कुछ खिलाड़ी इकट्ठे हो जाते हैं और ये हो जाता है, सही है, क्योंकि उसका कारण रहा जनप्रतिनिधियों का समर्थन उनको जितना मिलना चाहिए नहीं मिला। इस नगर के क्षेत्र की जनता चाहती है कि खेल गतिविधियां बढ़े, स्वास्थ्य गतिविधियां बढ़े, लेकिन समस्या ये कि जनप्रतिनिधि और वो महानायक जो समय समय पे अपने यहाँ बड़े बड़े पोस्टर बैनर में अपने फोटो छपवाते हैं, वो महानायक सड़कों पर नहीं उतरते हैं। क्या आम जनता, एक गरीब मजदूर, इस क्षेत्र का एक गरीब आदिवासी अपना काम छोड़कर, अपनी मजदूरी छोड़कर सड़कों पर उतरे तभी ये चीज़ें मिल पाएंगी? आज बड़े बड़े सवाल हैं पंचायत चुनाव और निकाय चुनाव को लेकर, क्योंकि यही राजनीतिक दलों की बुनियाद है। इस, इस समय जो मध्यप्रदेश में पंचायत और नगर निकाय चुनाव हो रहे हैं, उन चुनावों में दंगे, हिंदू मुस्लिम, वो स्थिति इतनी ज़्यादा नहीं देखी जा रही है, लेकिन कहीं ना कहीं उसका प्रभाव पड़ेगा। इस चीज़ को लेकर के राजनीतिक दल भी आशंका की स्थिति में है। पेयजल, स्वास्थ्य समस्याएं, शिक्षा की समस्याएं, खेल की समस्याएं, ऐसी कई, यहाँ तक कि छोटी छोटी गटरों की सफाई की जो समस्याएं हैं, उनको लेकर के आम जनता आज भी जूझ रही है। राजनीतिक दल और कार्यकर्ता अपने टिकट की लड़ाई में व्यस्त हैं, लेकिन इस लड़ाई के बाद जो भी कैंडिडेट के नाम फाइनल होंगे, क्या वो कैंडिडेट जीतने के बाद उन क्षेत्र की समस्याओं से किना, समस्याओं को किनारा कर पाएंगे, उनसे मुक्ति दिला पाएंगे? ये सवाल रहेगा इस चुनाव में भी और इस चुनाव के बाद भी। अब देखना है कि आम जनता इन मुद्दों को लेकर के जो कैंडिडेट हैं, जो प्रत्याशी हैं, वो भाजपा के हों, कांग्रेस हो, मुख्य मुकाबला उन्हीं के बीच है, कितना अपना समर्थन देती है और कितना उनमें अपना उद्धार पाती है। आगे हम पंचायत और निकाय चुनाव को लेकर के चर्चा को यूं ही जारी रखेंगे हमारे मेहमानों के साथ। तब तक के लिए हमें आज्ञा दीजिए। नमस्कार।
नेताजी हाजिर हो, नेताजी हाजिर हो, नेताजी हाजिर हो।